कुछ बात तफरी की हो जाए तो जहाँ बात तफरी की आती है तो वहाँ हम सिनेमाज का रुख करते हैं। कोई भी बड़ा फेस्टिवल हो, इवेंट हो, तो हमारी फैमिली के साथ जो कज़न्स के साथ प्लान्स बनते हैं तो उनमें सिनेमा जाने का ज़रूर बनता है। आपका बनता है?
बिल्कुल, अब तो कुछ साल से कोई अच्छी फिल्में आएँ, क्योंकि मैं रिव्यूज़ देखता हूँ, फिर उसके बाद मैं वो पहले ही खिड़की तोड़ वाला ही रश में कभी ज़िंदगी में फिल्म नहीं देखी कि ये फिल्म अच्छी है, और वो भी मखसूस लोगों के, अगर वो लिख रहे हैं, वो बता रहे हैं तो जाएंगे, अदरवाइज़ बहुत से लोगों को बहुत सी फिल्में पसंद आती हैं, वो हमें नहीं पसंद आ रही होती।
यानी आप रेटिंग देखने के बाद जाते हैं,
लेकिन 2023 की बात करते हैं, साल 2023 में मुतअद्दिद फिल्में जो हैं वो फ्लॉप ही नज़र आई हैं, अपना कोई बिजनेस भी शायद पूरा नहीं कर पाई हैं, और यके बाद दीगरे चार चार फिल्म्स भी रिलीज़ हुई तो वो कामयाब नहीं हुए। अठारह फिल्में इस साल थीं, लेकिन कामयाबी कहीं नहीं।
यानी कि कोई बिल्कुल, लेकिन मुझे कोई ऐसी फिल्म नहीं जिसने कोई बड़ा ज़बरदस्त इंप्रेशन छोड़ा हो कि आपको याद रह जाए, जिस तरह हम बॉलीवुड की फिल्म्स देखते हैं। वेरी सॉरी टू से, लेकिन ज़ाहिर है भले दुश्मन है, लेकिन अगर काम अच्छा करते हैं तो अप्रिशिएट तो करना चाहिए। एक रिपोर्ट हमने तैयार की है, उसके बाद हमारे साथ कामरान जावेद मौजूद हैं, फिल्म क्रिटिक हैं। Thank you so much for your time and welcome to our show. आपसे हमने बहुत सारी बातें करनी है।
तो साल 2023 तो जैसा तैसा गुजर गया है। आ, सिनेमा बेचारे जो है वो एक अच्छी फिल्म देखने के लिए बेताब थे, लेकिन जब भी निकले हाँ ठीक है अच्छी है, तो क्या बचा है कामरान, ये ये साल जो है
<laughs> एवरेज।
ये साल ये साल शायद सालों के अंदर शायद सबसे बुरा साल रहा है पाकिस्तानी सिनेमा, साल 2023।
वो ऐसे ही रहेगा? हम्म साल 2023। अच्छा,
क्योंकि अगर आप सिर्फ लास्ट डेकेड ही देखें, क्योंकि last decade I think count करना चाहिए, तब से ही आपके मल्टीप्लेक्सेस पे फिल्म्स जो आना शुरू हुई 2013 से, तो 2013 से 23 आपके 10 साल पूरे हो चुके हैं और 23 has been the worst box office financially wise भी, कंटेंट वाइज भी।
हम्म एग्जैक्टली हम्म
इससे अच्छा दो हज़ार सात, दो हज़ार तेरह चौदह ही आप समझ लें, जिसके अंदर आपके पास सात या आठ रिलीजेस थी, वो इनसे बेहतर थी।
हम्म अच्छा,
तो आपके पास कमर्शियल वायबिलिटी के नाम से अच्छी बड़ी फिल्म के नाम के ऊपर आपके पास एक लैकलस्टर कंटेंट आएगा। Audience can smell a bad movie coming a mile away.
हम्म
तो वो जब ट्रेलर देखते हैं उनको कोई अपील नहीं दिखती, वो दो कदम पीछे हो जाते हैं।
नहीं, मुझे बताइए इसमें फैक्टर्स क्या इन्वॉल्व हैं, मतलब क्या कंटेंट अच्छा लिखने वाले नहीं थे, स्क्रिप्ट अच्छा नहीं था, या फिर एक्टर्स अच्छे नहीं थे, डिस्ट्रीब्यूटर्स से जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, मसला मसला क्या था?
देखिए, इश्यूज़ ये हो जाता है कि आप फर्स्ट ऑफ ऑल राइटर्स तो है नहीं पाकिस्तान के अंदर जो सिनेमा या फिल्म को समझ समझ के लिखें।
हम्म हम्म
तो फिल्म की एक अलग लैंग्वेज होती है, एक अलग फ़्लो होता है पूरा, वो नहीं है। जो बचे कुछ चार पांच लोग हैं उनका कंटेंट जब आता है तो आप देखते हैं, सही है। जब खलीलुर रहमान कमर हुमायूं सईद के लिए कोई प्रोडक्शन कर रहे होते हैं तो वो आप देखने जाते हैं।
हम्म
जब वासे कोई लिखता है, वासे चौधरी, तो वो आप देखने जाते हैं।
हम्म
मैक्सिमम टाइम आपके पास अच्छे राइटर्स नहीं है जो फिल्म को समझ के लिखें।
सही
सेकेंडली, जब आपके पास कंटेंट पेपर के ऊपर अच्छा नहीं लिखा होगा, कहानी सही तरीके से मैप आउट नहीं होगी, तो फिर वो उसको बनाने के अंदर भी वो कोई फिल्म मेकर कोई कोई मुआवजा नहीं कर सकता इसके अंदर।
हम्म एग्जैक्ट
थर्डली, आपके पास जब फिल्म मेकर्स आ जाते हैं, बनाने बैठते हैं, तो वो ऑन सेट कॉम्प्रोमाइज़ के साथ तो पहले से आ रहे होते हैं, वो अपनी खुद कुछ शिकें डालना शुरू करते हैं, जिसकी वजह से और फिर आपके पास कंटेंट कॉम्प्रोमाइज़ निकल के आता है।
सही।
तो कॉम्प्रोमाइज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ पे कॉम्प्रोमाइज़, तो वो प्रोडक्ट निकलता ही नहीं है फिर। ये सबसे बड़ा एक इशू है। सेकेंडली, um, जब आप डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात अभी कर रहे थे, डिस्ट्रीब्यूटर्स का एज सच कोई इशू नहीं है, ऑडियंस का इशू है।
हम्म
You have to get the audience back into cinema.
बिल्कुल।
तो अब आप इसका सबसे बड़ा एग्जांपल ये देख लें कि चार फिल्में, तीन फिल्में ईद उल अज़हा के टाइम के ऊपर, ईद उल फितर के टाइम के ऊपर, इतनी सारी रिलीजेज़ के ऊपर कोई फिल्म नहीं काम काम करी। मनी बैक गारंटी अगर आप देखें तो साल की सबसे ज़्यादा कमाने वाली फ़िल्म है, जो तकरीबन अराउंड बारह साढ़े बारह करोड़ रुपए डोमेस्टिक, दैट्स इट.
अच्छा, बस।
जब इससे पहले अगर हुमायूं की बड़ी फिल्म आप पंजाब नहीं जाऊँगी, लंदन नहीं जाऊँगी, थर्टी फाइव करोड़ आपके पास डोमेस्टिक आपके पास बनता है मिनिमम।
एग्जैक्टली।
तो बारह crore is nothing. A film needs to make three times its money at the box office to break even. तो इसका मतलब अगर फिल्म का बजट बीस करोड़ हो गया तो साठ करोड़ रुपए कमाने, तो बारह करोड़ तो कुछ भी नहीं है।
हम्म
अच्छा, इसके सामने अगर आप जाएं, और मैं कल ही गया था चिकड़ देखने, तो चिकड़ के आप आई थिंक तीन या चार दिन उन्होंने फिल्म के रिलीज़ हुए हुए, हार्डली टेन ट्वेल्व परसेंट का ऑक्यूपेंसी थी रात के दस बजे के शो पे। इकतीस जनवरी चल रही है, आपके पास
न्यू ईयर नाइट है, लोग
सही।
न्यू ईयर नाइट है,
निकलते हैं। हाँ
अच्छा, लेकिन प्रमोशंस का भी है, हमने सारा फोकस मुझे लगता है बस सोशल मीडिया की हद तक प्रमोशंस है, जैसे वो बहुत बड़ा।
लोग निकलते हैं। हमने बजट नहीं बनाते, हम बजट नहीं बनाते इसके असल में सब, क्योंकि मेरा तो इंटरेक्शन इनके साथ फिल्म मेकर के साथ रहता है। I think it should be mandatory कि आप एक करोड़, देखिए जब आप हॉलीवुड देखते हैं तो हॉलीवुड की अगर सौ मिलियन की फिल्म होती है ना, उसका दो सौ से ढाई सौ मिलियन का प्रमोशन बजट होता है।
हम्म एग्जैक्टली।
हम दस करोड़ की फिल्म बनाते हैं और एक करोड़ से एक करोड़ भी नहीं निकालते।
कल भी ये सत्ताईस अट्ठाईस को ये फिल्म रिलीज़ हुई है और उससे तीन चार दिन पहले मुझे सोशल मीडिया पे ये नज़र आना शुरू हुई कि चिक्कड़ को मूवी, अदरवाइज कहीं आपको मूवीज़ तो आपको पता है जिस तरह से पहले होते थे।
हम्म बस दो तीन महीने मिनिमम होने चाहिए, आपको पता तो चले क्या आ रहा है।
एग्जैक्टली, वो नाइन्टी डेज पहले इस तरह प्रमोशंस होती हैं, वहाँ नहीं।
बिल्कुल, बड़े शोज में वो एक्टर्स शिरकत करते हैं, अपनी मूवीज़ को प्रमोट करते हैं, बड़े बड़े मॉल्स में जाते हैं, बताते हैं लोगों को कि मूवी आ रही है।
हम्म
नहीं आओ। अच्छा, वैसे अभी आपने लिखने वालों की बात की है, सरमद खूसट भी बड़े अच्छे एक्टर भी हैं और आई थिंक सो लिखते भी बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगता है।
कमली ने भी कोई
देखिए कमली ने, कमली का box office, Kamli I believe दो फिल्में आपके पास पाकिस्तानी सिनेमा के ऊपर ना एक बेंचमार्क है जो हर बंदा हाथ नहीं लगा सकता, हाथ नहीं लगा सकता।
हम्म हम्म
Kamli is one of that exception. एक मौला जट एक कमली है। अच्छा, कमली का अगर आप बॉक्स ऑफिस देखें तो बहुत अच्छा है, तीन साढ़े तीन करोड़, साढ़े तीन करोड़ के करीब का है, बहुत अगर हो गया चार करोड़ का होगा। Given the genre of the movie, drama थी, ज़रा साइकोलॉजिकल थ्रिलर थी, सही है, बहुत सारे एक डार्क थी, ये फिल्म का बॉक्स ऑफिस थ्रेशोल्ड भी इतना नहीं था।
हम्म हम्म
आपकी हर जॉनर की फिल्म होती है ना, वो अपने साथ अपना एक थ्रेशोल्ड बॉक्स ऑफिस का लेके आती है। हॉरर लेके आएंगे वो तीन से चार करोड़ रुपए, पाँच करोड़ रुपए करेगी।
हम्म
एक्शन लेके आएंगे जैसे टीफा इन ट्रबल, पचास करोड़ वर्ल्ड वाइड, तो एक्शन लेके आओगे ज़्यादा कमाई जाएगी, आपकी कॉमेडी होगी वो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के दरमियान कमाई जाएगी।
हम्म
तो ड्रामा मूवीज़ होती है ना जो इस टाइप की, वो तीन से पाँच करोड़ ही कमाती हैं। तो गिवन that बहुत अच्छा था। अब सवाल ये है कि आजकल फिल्म तीन से पाँच करोड़ में बनती नहीं है, तो बजट ज़्यादा होता है, तो इसका मतलब है फिर अगर Kamli will make money world wide, वो आहिस्ता आहिस्ता वर्ल्ड वाइड रिलीज़ करके कवर कर लेगी।
एग्जैक्टली।
बाकी फिल्मों के साथ आप ये उम्मीद ना कर सकते।
तो ऐसा कंटेंट है तो आप वर्ल्ड वाइड वो चीज़ें ले जाएंगे तो शायद थोड़ा एक्सेप्टेंस हो जाए। लेकिन एक चीज़ मुझे ये बताइए, अभी आपने एक बात की थी मौला जट की, मौला जट पिछले साल की बेसिकली फिल्म थी, लेकिन वो इस साल के आगाज़ में भी वो चलती रही ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में।
हम्म
तो अब वो एनिमेशंस, ग्राफिक्स और बड़ा लंबा चौड़ा काम और स्टार्स के साथ वो फिल्म, तो क्या इस तरह प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स हाथ डालते भी डर रहे होते हैं?
हम्म
यही वजह है कि कोई बड़ी फिल्म भी बारह करोड़ कमा ले तो क्या भाई इससे ज़्यादा तो हम लगा के बैठे, डर भी रहा होता है, खौफ भी था इस साल।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए असल में सबसे बड़ी चीज़ जो जिसके लिए ऑडियंस ग्रेविटेट करती है और बढ़ती है, और वो आपने मौला जट की बात बहुत अच्छी करी।
हम्म हम्म
देखिए लास्ट ईयर दो हज़ार बाईस के अक्टूबर में रिलीज़ हुई है ना, ये ईद पे आई, सही है, दोनों में से अमूमन लड़ाई यही होती है ना फिल्म मेकर्स की कि ईद के ऊपर फिल्में रिलीज़ कर दें सारी, ये ईद पे भी नहीं आई, ये अकेली आई ऑफ सीज़न, और अक्टूबर से लेके इसने दिसंबर इकतीस तक सौ करोड़ कर लिए।
एग्जैक्टली। हम्म हम्म हम्म
फर्स्ट जनवरी से लेके आज फर्स्ट जनवरी हो गई है, ये अभी भी साल की सबसे ज़्यादा कमाने वाली फिल्म है।
अच्छा।
अभी भी मिनिमम वीकेंड के ऊपर इसका 50 परसेंट प्लस की ऑक्यूपेंसी होती है।
हम्म
अच्छा,
कल के शो के अंदर भी अराउंड थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट की ऑक्यूपेंसी थी एट्रियम के अंदर।
अच्छा।
तो आपके पास इस साल मौला जट ने तकरीबन अट्ठारह से उन्नीस करोड़ रुपए कमा लिए। तो मसला मसला ये है कि रिपीट वैल्यू, ऑडियंस को they getting a bang for the buck.
हम्म
मैंने uh, कुछ अर्से पहले एक आर्टिकल uh, लिखा था which was about कि why aren't audience going out to cinema.
हम्म
सादी बात है, ऑडियंस क्यों नहीं आ रही। तो उसमें दो सवाल थे सिर्फ। आपने लास्ट पाकिस्तानी मूवी कौन सी देखी, और अगर आपने आप नहीं जाते तो क्यों नहीं जाते?
हम्म
तो कहते हैं भाई मसला पैसे का नहीं है, टिकट प्राइस का नहीं है। सारे फिल्म मेकर्स कहते हैं टिकट प्राइस कम करें, कैसे कम होगी भाई? आपका पेट्रोल जिस ज़माने में सौ रुपये लीटर था उस ज़माने में तो आप कर सकते थे कि सिनेमा सिनेमा की टिकट प्राइस ज़्यादा है।
हम्म
जो सौ रुपये की टिकट उस ज़माने के अंदर थी वही टिकट प्राइस आज तक चल रही है। टिकट प्राइस में उन्नीस बीस का डिफरेंस आया होगा, मगर पेट्रोल आपका तीन सौ हो गया, दूध आपका महंगा हो गया, अंडे महंगे हो गए।
एग्जैक्टली, उस तरह नहीं है। हम्म
तो आपकी अगर एक आज की रात की डाइनिंग होती है उससे सिनेमा का टिकट सस्ता है।
सस्ता है।
हम्म बिल्कुल है।
तो अब ऑडियंस सिर्फ इसलिए नहीं जा रही क्योंकि उनके मतलब का कंटेंट नहीं है।
हम्म
आप उन और प्लस आप बनाएं तो प्लस साथ साथ कम से कम दो तीन महीने की पब्लिसिटी करें, एक एडिक्वेट अमाउंट करें, ऑडियंस को एंटाइस तो करें, उनको पता ही नहीं चलेगा क्या आ रहा है तो कैसे जाएंगे।
अच्छा, और, और इसके अलावा ना एक चीज़ और जो कि मैं अभी ऑफ कैम भी आपसे डिस्कस करती, तो मुझे लॉलीवुड नाम से भी थोड़ी प्रॉब्लम है, एटलीस्ट कि लॉलीवुड नहीं होना चाहिए, बॉलीवुड हॉलीवुड से कोई कंपैरिजन नहीं है लॉलीवुड का, कोई और नाम रख लो भाई, ये नाम नहीं ठीक है।
लॉलीपॉप हो जाता है।
देखिए, असल टाइटल है पाकिस्तानी सिनेमा। लॉलीवुड जैसे आपके पास रीजनल सिनेमाज होते हैं, सही है ना, आप आपके पास टॉलीवुड होता है, आपके पास कॉलीवुड होता है इंडिया के अंदर, साउथ इंडिया का एक अलग नाम है, सही है, कैलकाटा के सिनेमा के अलग नाम है, सही है, आपके पास बॉलीवुड हिंदी लैंग्वेज सिनेमा है।
हम्म सही। सही।
वैसे लॉलीवुड का टर्म सत्तर से आया, सत्तर से पहले ये टर्म नहीं था, और वो भी सिर्फ इस वजह से था क्योंकि कराची की इंडस्ट्री बैठना शुरू हो गई थी, रीजनल सिनेमा जो छोटे बजट की फिल्म थी दस लाख रुपए की, वो तीस से चालीस पचास लाख रुपए कमा रही थी।
अच्छा। सही।
तो अचानक logistically and business wise that made sense. तो अचानक जब आपके पास उर्दू लैंग्वेज सिनेमा बैठा, रीजनल पंजाबी लैंग्वेज सिनेमा उठा, और आज तक पंजाबी लैंग्वेज सिनेमा ज़्यादा कमाता है उर्दू से।
हम्म हम्म
आपके पास कराची में जितनी स्क्रीन्स होंगी मुश्किल से दस बारह, टोटल पाकिस्तान में डेढ़ सौ के करीब, डेढ़ सौ से कम स्क्रीन अब बची हैं, बहुत सारी बंद हो गई हैं।
जी।
उसमें से भी इक्यावन स्क्रीन सिर्फ लाहौर है, फिफ्टी वन स्क्रीन लाहौर में।
अच्छा। हम्म
तो इसका मतलब है कि जब आप उसके उस मार्केट के लिए कुछ बनाओगे तो वो काम करेगा। um, तो लॉलीवुड का टर्म वहीं से आया है।
अच्छा, वहाँ भी दो तरह की वहाँ भी दो तरह की स्क्रीन्स हैं, एक बहुत लो बजट की आज भी फिल्में बन रही हैं पंजाबी की, और एक अच्छे सिनेमाज जो हैं मल्टीप्लेक्स वो भी, तो वो दोनों तरह के सिनेमाज भी चल रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
यहाँ तो सिर्फ एक साइड पे सिनेमाज चल रहे हैं, ये भी एक बड़ा फ़र्क है कि एक साइड पे हज़ार रुपये का टिकट है, दूसरी साइड में तीन सौ वाला सिनेमा भी बंद हो गया ना, वही वाला पुरानी कुर्सियों ये वो, तो ये भी एक मेरा ख्याल है फैक्टर है कि वहाँ भी फिल्म नहीं लग सकती।
हाँ बिल्कुल बंद हो गया, बिल्कुल।
तो सिनेमा हमारे पास भी कम है कराची में अगर हम बात करें, रिलेटिवली लाहौर में या लाहौर से जुड़े हुए बाकी कुछ शहरों में भी।
हम्म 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 अभी बहुत एक अच्छा वेव आया था कि इंडियन लैंग्वेज पंजाबी मूवीज़ पाकिस्तान में रिलीज़ हो रही थी, दैट मेड गुड मनी, सही है ना।
बिल्कुल। हम्म
मगर um, हर मूवी नहीं कमाती, ये भी एक, एक आपको होता है कि ओ हर इंडियन लैंग्वेज पंजाबी फिल्म कमा रही है, नहीं, आपके पास अगर दस रिलीज़ हुई हैं तो तीन कमाती हैं।
हम्म
ये भी बहुत अच्छा रेशो है, दुनिया भर का रेशो हमेशा टेन परसेंट का होता है।
सही।
अब बॉलीवुड में अगर एक हज़ार स्क्रीन, एक हज़ार फिल्म रिलीज़ हों, उसमें से सौ फिल्में अगर कमाए तो आपको लगता है सौ फिल्मों ने कमाया।
हम्म
पाकिस्तान के अंदर अट्ठारह रिलीज़ होती हैं और एक कमाती है तो आप कहते हो यार एक कमा के गई, बाकी सारी ख़राब हो गई। तो ये भी रेशो का एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है।
अगर इंडियन फिल्म्स अगर रिलीज़ होना शुरू हो जाएं यहाँ पर
तो अब
हम्म
तो फिर तो पाकिस्तानी फिल्म्स की बेहतरी होगी, या आप समझ लें कि सिनेमाज के लिए तो अच्छा हो जाएगा बजट, लेकिन पाकिस्तानी फिल्म जो हैं वो बिल्कुल ही बैठ जाएंगी।
हम्म
क्योंकि पहले ये गिला था कि जनाब हमारी तो स्क्रीन छोटी है, यानी कि हमारी फिल्म छोटी है तो उसके मुकाबले में हमारी फिल्म नहीं चलती।
देखिए, हाँ
अब तो बैन है, उसके बावजूद फिल्म नहीं है।
देखिए फिल, फिल्म मेकर्स वालों को, फिल्म मेकर्स को इतनी बड़ा अभी धचका लगा है पिछले लास्ट पिछले लास्ट दो साल के अंदर कि पहले एक आर्ग्यूमेंट होता था कि ओ हमारे पास जो आ, बॉलीवुड का सिनेमा है, वो सेम टाइम पर रिलीज़ होता है, हमारी फिल्मों के साथ उनकी लड़ाई होती है, हमारी फिल्में पिट जाती हैं, कोई नहीं देखने आता।
हम्म।
सलमान खान की फिल्म आती है तो हमारे बड़े से बड़े एक्टर की फिल्म कोई नहीं देखेगा।
एग्जैक्टली।
ये हो चुका है। अच्छा, जब बॉलीवुड की फिल्म्स बंद हुई तब भी पाकिस्तानी ऑडियंस नहीं गई वापस, तो इसका मतलब आपके पास तो अब कंपटीशन भी नहीं है।
हम्म।
फिर अगला सवाल उठ गया कि डॉक्टर स्ट्रेंज एंड ये हमारी फिल्म रोन देती हैं, तो एक और मसला आता है।
हम्म।
असल मसला है कि हम अच्छी फिल्म बनाएं ना तो सामने खड़ी हो जाती है।
चलें भी, इसका मतलब है 2024 में ना अब तमाम फिल्म डायरेक्टर्स को, प्रोड्यूसर्स को, कंटेंट राइटर्स को ये रेजोल्यूशन अपना बनाना है कि हमने ऐसा कंटेंट देना है कि फिल्में चलें, पाकिस्तानी जो अवाम है वो देखने के लिए सिनेमाज में आए।
अगले अगले तीन चार महीने तो ऐसी कोई फिल्में लग नहीं रहा कि कुछ आने वाली ईद उल फितर पे।
नहीं नहीं, इंशाल्लाह इंशाल्लाह बेहतरी की उम्मीद रखनी चाहिए।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।